जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में दीवान सर के साथ। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ सीडीपी के 30 क्वेश्चन जो कि व्यापम द्वारा प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो यदि आप इनको लगाते हैं तो ये आपकी वर्ग तीन सफलता के लिए काफ़ी सहायक होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, द्विध्रुवी विकार किस प्रकार का विकार है? मनोदशा का, अधिगम का, व्यक्तित्व का या विचार विचार का? तो इसका आंसर होगा मनोदशा का। तीसरे क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन पे हम आते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानसिकता के सिद्धांत का सबसे अच्छा वर्णन करता है? स्थिर मानसिकता विराम, फिक्स माइंड सेट स्टॉप को बदला नहीं जा सकता। स्थिर मानसिकता केवल सफलता देती है। प्रौढ़ मानसिकता बुद्धि को प्रभावित करता है। प्रौढ़ प्रौढ़ मानसिकता सफलता को एक मामूली रुकावट के रूप में देखती है और सुधारने विकसित होने का अवसर देती है। इसका आंसर होगा चार। प्रौढ़ मानसिकता असफलता को मामूली रुकावट के रूप में देखती है, सुधारने विकसित होने का अवसर देती है। आप एक बात को शायद आपने नोटिस किया होगा, कभी-कभी जब आपको समझ में नहीं आता कि कौन सा आंसर हो तो आप बड़े जो आंसर जो होते हैं उसमें ऑप्शंस होते हैं, शायद उनके साथ जाएँ तो आपको फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं कि आपका वो आंसर सही होता है। चलिए तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक शिक्षा सिद्धांत है? मतलब कि एक सामाजिक विचारक जो है, जिसने सामाजिक शिक्षा सिद्धांत दिए हैं, उनका समाज को ज़्यादा, समाज को उन्हें शिक्षा के लिए, बच्चे को चीज़ों को सीखने के लिए, अधिगम के लिए अच्छा माना है और उसी क्षेत्र में काम किया है। तो ये अपने महोदय होंगे बंडूरा महोदय। बंडूरा महोदय ने जो सिद्धांत दिए हैं, बस समाज से ही बच्चा उनको सीखता है, ऐसे सिद्धांत दिए हैं। चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रूही ग्यारह महीने की बच्ची है, वह प्रत्येक सफ़ेद तरल वस्तु को दूध कहती है। रूही द्वारा अवधारणा विकास प्रक्रिया कौन सा प्राकृतिक स्वभाव दिखाया गया है? विश्लेषण का, अमूर्तिकरण का, सामान्यकरण का, अनुभव का। बच्ची जब ग्यारह महीने की थी तब उसे दूध दिखाया गया, वो तरल था, तो उसे तरल वस्तु को देखा तो वह तरल वस्तु को देखा, वह दूध था। तो ज, तो जब भी वह किसी वस्तु को देखती है तो वह उसे दूध ही मानती है। वो अमूर्तिकरण को समझ नहीं पा रही है, वो उसको मूर्त रूप में, मतलब उसको मूर्त रूप में वो नहीं कर पा रही, तो इसलिए वह अमूर्तिकरण होगा। चलिए पांचवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं सर। तो समा पांचवा क्वेश्चन है आपका, समानता अधिगम निम्न पर आधारित व्यवहार में एक स्थायी परिवर्तन माना जाता है। चुनौतियां और शुद्धिकरण का, चुनौतियां और अनुभव का, अभ्यास और अनुभव का, अभ्यास व चुनौतियों का। तो चुनौतियों और शुद्धिकरण का आंसर होगा एक इसमें। जैसे कि चुनौतियां हमें मिलती हैं तो हमें सुदृढ़ीकरण आ जाता है। अब अनुभव की बात हम करते हैं, ठीक है, पर सुदृढ़ीकरण आ गया है तो वह स्थायी परिवर्तन के रूप में अपने आप ही एक अधिगम के रूप में आपको दृष्टिगोचर होता है। छठवां क्वेश्चन है आपका, भाषा के विकास में आंतरिक भाषण की अवधारणा इनके द्वारा आरंभ की गई है।
तो प्याजे, चाम्स्की, वाइगोत्स्की व स्किनर। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि भाई भाषा विकास के लिए हम बात करें तो भाषा से समाज के साथ भाषा के सीखने के लिए वाइगोत्स्की बहुत ही आगे हैं, तो इसका आंसर वाइगोत्स्की होगा। सातवां क्वेश्चन है आपका, कलन विधि व अन्वेषण यानी कि एल्गोरिथम व ह्यूरिस्टिक खालिस्तान की रणनीतियां हैं। तो यह किसकी रणनीतियां हैं? तो ये शिक्षण, समस्या समाधान, अधिगम व चिंतन। तो यह समस्या समाधान की है। जब हम जब बच्चों को समस्या होती है तो हम कलन विधि व अन्वेषण या किसी क्वेश्चन में कह सकते हैं, किसी क्वेश्चन में तो हम एल्गोरिथम लगाते हैं, ह्यूरिस्टिक विधि लगाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आठवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपके ऑप्शंस हैं वृद्धि, पहला वृद्धि केवल एक मानसिक प्रक्रिया है, दूसरा अनुवांशिकता अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करती, तीसरा है विकास केवल एक मात्रात्मक प्रक्रिया है और अधिगम व्यवहारिक परिवर्तनों की प्रक्रिया है। तो सामने समझ में आ ही रहा कि अधिगम व्यवहारिक परिवर्तनों की प्रक्रिया है। वह यदि पहले की बात करें तो वृद्धि केवल एक मानसिक प्रक्रिया है, मानसिक प्रक्रिया नहीं है, ये शारीरिक प्रक्रिया है। जो शारीरिक वृद्धि होती है उसे वृद्धि कहते हैं। यदि दोनों उसमें रहता है तो उसे विकास कहा जाता है। अनुवांशिकता अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करती है, अनुवांशिक नहीं करती सॉरी, तो अनुवांशिकता अधिगम प्रक्रिया को काफ़ी प्रभावित करती है, सिंपल सी बात है। विकास केवल एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, नहीं, विकास केवल मात्रात्मक नहीं, एक गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों है। चलिए नौवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आ, किसी विशेष परिस्थिति में किसी दिए गए समान सिद्धांत को लागू करने की क्षमता को खाली स्थान कहा जाता है। तो आपके ऑप्शन है आगमन तर्क है, अपवाद आपवादिक तर्क है, निगमन तर्क है, तार्किक तर्क है। तो इसका आंसर होगा निगमन तर्क। किसी विशेष परिस्थिति में किसी दिए गए समान सिद्धांत को, देखिए समान सिद्धांत की बात कही जा रही है तो नियम पे ही जाएंगे हम, और वह निगमन तर्क की ओर हमें ले जाएगा। चलिए दसवां क्वेश्चन है, अधिगम का कौन सा रूप प्रदर्शित होता है जब बच्चे उस हिंसा की नकल उतारते हैं जो वे अपने पसंदीदा वीडियो गेम में देखते हैं? ऑप्शन है आपके क्रिया प्रस्तुत अधिगम, अवलोकन अधिगम, अनुबंधित अधिगम और अव्यक्त अधिगम। तो इसका आंसर होगा दूसरा, अवलोकन अधिगम। देखिए बच्चे जब टीवी को देखते हैं तो बच्चे उस चीज़ को अवलोकित करते, अवलोकन करते हैं, उसको देखते हैं और अपने आप में उतारते हैं। तो अवलोकन अधिगम जो है ना, तो वो बच्चे जो देखते हैं टीवी में या किसी चीज़ में, तो वही अपने आम जीवन में करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ हमारा अवलोकन अधिगम काम करता है। नीचे आंसर दिए गए हैं, वैसे हमने आंसर मेंशन किया हुआ है नीचे, है ना, तो आपको पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी इससे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सूचना की पुनरावृत्ति में क्या सम्मिलित है ताकि यह लघुकालीन से दीर्घकालीन स्मृति तक चल सके? ऑप्शंस हैं कूट संकेतीकरण, पूर्वाभ्यास, चंकिंग व संग्रहण। तो इसका आंसर होगा पूर्वाभ्यास। सिंपल सी बात है, यदि हम अभ्यास करते रहते हैं तो लघुकालीन जो हमारी स्मृति है वह लघुकालीन से दीर्घकालीन हो जाती है।
है ना। यदि हमने कहा गया है भाई जैसे आप रिवीजन करते रहते चीज़ों को, तो आप रिवीजन यदि डेली, जैसे आप कुछ दिन में पढ़ा, कोई आपने एक चीज़ पढ़ी, आप तीन चार दिन में उसका रिवीजन फिर से करें, ये बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप पढ़ते हैं तो उसका तीन चार दिन में तीन जो आप मैथ्स पढ़ा या कुछ भी पढ़ा दीजिए, तीन चार दिन में आप उसको रिवीजन करते रहेंगे। ऐसा आप चार पाँच बार करेंगे तो जो आपका वो है वो आपके अवचेतन मन में चला जाएगा, उसको आप कभी नहीं भूलेंगे। यही यहाँ बात कही गई है। तो बारहवें क्वेश्चन की बात करें हम तो दो संस्कृतियों के बीच बीच व्यवहार में अंतर के लिए इसे उत्तरदायी माना जा सकता है। भौगोलिक पृष्ठभूमि को, समाजीकरण को, अनुवांशिकता को व वातावरण को। तो समाजीकरण को, भाई समाजीकरण के कारण ही हम संस्कृतियों विचार, यदि क्षेत्र विशेष की बात करें, जो बुंदेलखंड का है तो बुंदेली बात बात करता है, है ना, जो रीवा रीवा साइड का है या मतलब कि कहाँ जहाँ भी क्षेत्र विशेष की बात करें हम, महाकौशल की बात करें या बुंदेलखंड की बात करें, तो क्षेत्र विशेष में यहाँ तक कि भाई क्षेत्र विशेष में गाँव-गाँव में बोलियों का फर्क पड़ जाता है और हमें वो सिंपल सा दिखाई समझ में आता है। तो संस्कृतियों में काफ़ी अंतर समझ में आता है। तेरह क्वेश्चन क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के खाली स्थान महत्वपूर्ण चरण विकसित किए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यह लगभग पियाजे महोदय हैं, जीन पियाजे। ये तो बाल विकास के मतलब कि यदि कहीं भी किसी भी के आप ऑल ओवर इंडिया की बात करें, किसी भी टेट एग्जाम की बात करें कि यदि पियाजे पियाजे से एक क्वेश्चन भी ना आए तो यहाँ तो कुछ हो नहीं सकता। इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। इसमें तीन चार क्वेश्चन बिल्कुल आपसे पूछे जाते हैं, एडजस्ट पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर शायद आपको सभी को पता होना चाहिए, इसका आंसर चार होगा। ठीक ठीक है। तो चलिए चौथे चार जो संख्या संज्ञानात्मक विकास के चरण उन्होंने बताए हैं। चलिए चौथे क्वेश्चन, चौदहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी सामाजिक स्थितियों से निपटना आसान है यदि आप अपने खाली स्थान के बारे में जानते हैं, रुचियों के बारे में, खूबियों के बारे में, व्यक्तित्व के बारे में, शौकों के बारे में। आंसर होगा व्यक्तित्व के बारे में। जी सही बात है, यदि आप अपने व्यक्तित्व के बारे में, आपका व्यक्तित्व अच्छा है तो आप सामाजिक स्थितियों से निपट सकते हैं। पंद्रह क्वेश्चन की बात करते हैं। आमतौर पर बौद्धिक स्तर की गणना शैक्षणिक प्रदर्शन के साथ खाली स्थान से संबंधित होती है। ऑप्शंस हैं कम, अत्यधिक, मध्यम रूप से, पूरी तरह से। तो आंसर होगा अत्यधिक रूप से। बौद्धिक स्तर की गणना शैक्षणिक प्रदर्शन में अधिक रूप से सहसंबंधित होती है। यदि आपकी बुद्धि अच्छी है तो आपका शैक्षणिक प्रदर्शन जो है, आपके मार्क्स जो हैं काफ़ी अच्छे आएंगे, इसलिए यह अत्यधिक रूप से रिलेटेड होता है बौद्धिक स्तर शैक्षणिक प्रदर्शन के साथ। सोलह क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मस्तिष्क का कौन सा भाग चिंतन के लिए जिम्मेदार है? ऑप्शंस हैं मज्जा, मेडुला, उपबलकुटीय तंत्र, लिम्बिक सिस्टम, अनुमस्तिष्क सेरेबेलम व प्रमस्तिष्क बलकुट। तो इसका आंसर होगा प्रमस्तिष्क बलकुट। ये काफ़ी, ये भाग जो होता है चिंतन के लिए काफ़ी जिम्मेदार होता है। हम जो नॉर्मली चिंतन जो करते हैं वो प्रमस्तिष्क बलकुट से करते हैं। ये मस्तिष्क का एक भाग है जो भाग चिंतन के लिए बहुत ही जिम्मेदार होता है। सतवें क्वेश्चन को चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हमारी कार्यशील स्मृति का एक हिस्सा है? तो ऑप्शंस हैं केंद्रीय कार्यकारी, घोषणात्मक स्मृति, शब्दार्थ स्मृति, संवेदी रजिस्टर। तो इसका ऑप्शन होगा केंद्रीय कार्यकारी। तो केंद्रीय कार्यकारी कार्यशील स्मृति का एक हिस्सा है।
संवेदी रजिस्टर का भी क्वेश्चन आता है बीच बीच में। तो अठारहवा अठारहवें ऑप्शन की ओर चलते हैं। तो अठारहवां क्वेश्चन क्या कहता है, इनमें से कौन से कक्षा के अभ्यास विद्यालय में विद्यार्थियों की प्रेरणा को कम कर सकती है? तो पहला ऑप्शन है शिक्षा द्वारा विद्यार्थियों की कठिनाइयों का निदान करने के लिए उसे पहचानने में असफल रहना, शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों की योग्यता से अधिक ग्रेड देना, शिक्षक द्वारा निम्न प्रदर्शन करने वाले अधिगमकर्ता को प्रोत्साहित करना, शिक्षक द्वारा उच्च शैक्षणिक मानक उत्कृष्टता के रूप में उच्च उपलब्धि प्राप्त करने वाला को जज करना। तो आपका आंसर होगा कि ये वाला फर्स्ट वाला, शिक्षक द्वारा विद्यार्थी कठिनाइयों का निदान करने के लिए उसमें पहचानने में असफल रहना। जैसे कि भाई देखें, शिक्षण शिक्षा द्वारा विद्यार्थी योग्यता से अधिक ग्रेड देना, यह विद्यार्थी की प्रेरणा को हाँ कम कर सकता है, पर आ, कम कर सकता है पर उतना ये सटीक नहीं बैठता। और हम दूसरी तीसरे की बात करें, शिक्षक द्वारा निम्न प्रदर्शन करने वाले अभिकर्ता को प्रोत्साहित करना, नहीं यदि ये तो अच्छी बात है कि यदि निम्न प्रदर्शन करता है और हम यदि टीचर बच्चे को प्रोत्साहित करते हैं तो वो अच्छा ही करेगा, उसको प्रेरणा ही मिलेगी। और चौथे की बात करें तो शिक्षक द्वारा उच्च शैक्षणिक मानक में उत्कृष्टता के रूप में उच्च उपलब्धि प्राप्त करने वाले को जज करना, तो ये भी पॉजिटिव बात ही होगी। पर यदि हम ये पहले और दूसरे की बात करें तो पहला आंसर हम इसमें से सही करेंगे। उन्नीसवां क्वेश्चन है, दो सहयोगी अधिगम सिद्धांत कौन से हैं? शास्त्रीय अनुबंधन, प्रभावी अनुबंधन, कि शास्त्र अनुबंधन, उत्पीड़क अनुबंधन, शास्त्रीय अनुबंधन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन, कि शास्त्रीय अनुबंधन व अवलोकन अनुबंधन। तो इसका आंसर आपका होगा, पहला आंसर होगा शास्त्रीय अनुबंधन व प्रभावी अनुबंधन। दो सहयोगी अधिगम की बात की गई है इसलिए हम शास्त्रीय अनुबंधन व प्रभावी अनुबंधन के लिए थे, नहीं तो दूसरा आंसर हो सकते थे इसके। बीसवें की बात करें, नाइब पिता के बाद, नाइब के पिता, ये नाइब बच्चा है, नाइब के पिता के बाल सफ़ेद व लंबे हैं, इसलिए वह सोचती है कि सभी के पिता के सफ़ेद व लंबे होंगे। यह दृष्टिकोण किस अवस्था से है? औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था से, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था से, सेंसरी मोटर अवस्था से, पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था से। तो इसका आंसर होगा पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था से। देखिए पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था जो है जीरो से सॉरी जीरो से दो, दो से सात, दो से सात वर्ष में आती है। तो बच्चों को इतना वो इतना वैसा इतना नहीं सोच पाते हैं, इसलिए यदि बच्चे ने देख लिया कि पापा के बाल सफ़ेद और लंबे हैं तो सभी के पापा के बाल सफ़ेद व लंबे ही होते होंगे। सेंसरी मोटर अवस्था की बात करें, जीरो से दो वर्ष के लिए होता है, जिसमें बच्चा जैसे कि संवेदी, इसका हिंदी में अर्थ होता है संवेदी गामक अवस्था, तो मतलब किस इंद्रिय गामक अवस्था, तो इंद्रियों के द्वारा वह चीज़ों को सीखता है टच के द्वारा। मूल संख्या अवस्था की बात करें सात से ग्यारह वर्ष के लिए, तो सात से ग्यारह वर्ष के लिए तो इसमें क्या है, जो मूर्त चीज़ें हैं उनको वह देख पाता है। औपचारिक संख्या अवस्था यह अमूर्त होता है, वह चिंतन करने में, वर्गीकरण करने में, अमूर्त चीज़ों को सोचने में विकसित हो चुका होता है बच्चा वो।
और अब हम चलते हैं इक्कीसवें क्वेश्चन की ओर। आइजैक ने व्यक्तित्व के तीसरे आयाम की बात कही है, यह कौन सा है? सहमतता, अंतर्विवेकशीलता, न्यूरोटिज्म व साइकोटिज्म। तो इसका आंसर होगा अंतर्विवेकशीलता। तो सॉरी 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 ये फोर्थ होगा, सॉरी माय मिस्टेक, साइकोटिज्म इसका आंसर होगा, ये गलत है। बाईसवीं की बात करें हम, एक बच्चा बल्लेबाजी के लिए अपनी बारी का इंतजार नहीं कर सकता और अक्सर मैदान पर दौड़ता है। जब कोई पहले से ही बल्लेबाजी कर रहा होता है, बच्चा किस समय से जूझ रहा हो, जूझ रहा होगा? डिसग्राफिया, ध्यानाभाव एवं अतिसक्रियता विकार, ध्यानाभाव विकार, आत्मविमोह विकार। तो इसका आंसर होगा ध्यानाभाव एवं अतिसक्रियता विकार। देखिए, एक बच्चा बल्लेबाजी के लिए अपनी बारी का इंतजार नहीं कर सकता, अक्सर मैदान पर दौड़ता है, तो वो ध्यान निश्चित नहीं कर पा रहा है अपना, अतिसक्रियता और अतिसक्रिय है भी है, इसलिए वह बार बार मैदान में दौड़ता है, इसलिए ध्यानाभाव और अतिसक्रियता विकार इसका आंसर होगा। थर्टी ट्वेंटी थ्री की बात करें हम, तो निम्नलिखित में से कौन एक मानवतावादी सिद्धांतकार है? Sigmund Freud, Ivan Pavlov, Aaron Beck, Carl Rogers. ये बहुत ही बेस्ट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार्ल रोजर्स मानवतावादी सिद्धांतकार हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही जगह पूछा जाता है, आपके रीट में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन, काफ़ी उम्मीद है। जीन प्याजे हैं, कार्ल रोजर्स हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं इनसे। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अधिगम के प्रति दृष्टिकोण को सबसे अच्छी चीज़ के रूप में परिभाषित किया जाता है जो खाली स्थान है। अधिगम के प्रति दृष्टिकोण को सबसे अच्छी चीज़ के रूप में परिभाषित किया जाता है जो खाली स्थान है। केवल शिक्षार्थी द्वारा ही संशोधन किया जा सकता है, आयु के साथ संशोधित किया जा सकता है, सकारात्मक अधिगम वातावरण बनाकर संशोधित किया जा सकता है, संशोधित नहीं किया जा सकता। इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा थर्ड वाला, सकारात्मक अधिगम वातावरण बनाकर संशोधित किया जा सकता है। देखिए, केवल शिक्षा द्वारा संशोधित किया जा सकता है, नॉर्मली है, पर आयु के साथ संशोधित किया जा सकता, इतना नहीं बैठ रहा है क्वेश्चन हमारे आंसर के लिए, तो संशोधन नहीं किया सकता, ऐसी बात तो नहीं है। सकारात्मक अधिगम वातावरण यदि हम बनाएंगे तो बच्चों के दृष्टिकोण को अच्छी तरह से संशोधित किया जा सकता है और परिभाषित किया जा सकता है। ट्वेंटी फाइव की बात करें, राउंड रॉबिन चार्ट खाली स्थान के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं। तो योगात्मक आकलन के लिए, निदानात्मक आकलन के लिए, आंतरिक आकलन के लिए व रचनात्मक आकलन के लिए। तो इसका आंसर होगा रचनात्मक आकलन के लिए। राउंड रॉबिन चार्ट हैं वो रचनात्मक आकलन के लिए प्रयोग किए जाते हैं, इसमें बच्चों का रचनात्मक विकास होता है। ट्वेंटी सिक्स की बात करते हैं हम। आ, आज का आज के कक्षाओं में छात्र के बीच सांस्कृतिक, जातीय व नस्लीय खाली स्थान की एक विस्तृत श्रृंखला होने की संभावना है।
सक्रिय आंसर्स है सक्रियता, समानता, निरंतरता। आपके भर के देख लीजिए, फिल द ब्लैंक की तरह, बच्चों की तरह हम भी कर सकते हैं। छात्र के बीच सांस्कृतिक, जातीय, नस्लीय खाली से विस्तृत श्रृंखला होने की संभावना है। सक्रियता की नहीं जमता है। समानता की बात करें तो नहीं कह सकते हम। निरंतरता की बात करें तो यह भी जमता नहीं है। हाँ, विविधता है, भारतीय संस्कृति विविधता का देश है। एकता अनेकता में एकता कहा गया है हमारे देश को। ये संस्कृत, जातीय सभी प्रकार की विविधता यहाँ पर है। तो हमारा जो तीसरा आंसर है वह इसके लिए फिट बैठता है, इसलिए हमारा आंसर होगा विविधता। 27 क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक बच्चे को प्रेरित करने के लिए उससे उत्तेजित करना निम्न होता है। आपके आंसर्स हैं निरंतर सुदृढ़ीकरण, ऑपरेट कंडीशनिंग, सुदृढ़ीकरण, तटस्थ योजना। तो आपका आंसर होगा सुदृढ़ीकरण। तो सुदृढ़ीकरण जो है उत्तेजित करता है। ट्वेंटी, ट्वेंटी एट के ट्वेंटी एट क्वेश्चन की ओर चलें। एक शिक्षक के रूप में जब आप एक समावेशी कक्षा काम कर रहे होते हैं तो आपकी भूमिका होनी चाहिए। ट्वेंटी एट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों। एक शिक्षक के रूप में जब आप एक समावेशी कक्षा में काम कर रहे होते हैं तो आपकी भूमिका होनी चाहिए। आपके ऑप्शंस हैं दंड देने वाला, देखभाल करने वाला, अन्वेषक, सहायक। तो इसमें आंसर आप देख सकते हैं कौन सा होगा। देखिए दंड देने वाला, शिक्षक दंड देने वाला, देखिए शिक्षक दंड देने वाला इसमें आंसर फिट नहीं बैठता। देखभाल करने वाला, देखभाल करने वाला हम कह सकते हैं। चलिए अन्वेषक की बात करें, अन्वेषक की हो सकता है, देखभाल करना उतना अच्छा नहीं लगता, इसको हम काट सकते हैं। अन्वेषक और सहायक की बात करें हम तो सहायक, शिक्षक एक सहायक के रूप में यदि बच्चे के साथ रहता है तो उसकी सहायता करता है, तो वो एक लर्निंग के लिए कहे चाहे लर्निंग के लिए, अधिगम के लिए बच्चे को ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, इसलिए हम चौथे आंसर की ओर जाएंगे, सहायक। देखिए सही आंसर है जो। उनतीस की क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। बॉब एक मॉडल हवाई जहाज को एक साथ रख सकते हैं, यह कथन अभिव्यक्ति परीक्षण की किस विशेषता का संकेत है? लिपकी चिंतन, स्थानिक चिंतन, संगणनात्मक चिंतन, बौद्धिक चिंतन। देखिए बॉब एक मॉडल हवाई जहाज, तो लिपकी चिंतन, संगणनात्मक चिंतन, बौद्धिक चिंतन। एक स्थान की बात की जा रही है, हवाई जहाज एक स्थान पर रखा हुआ है, तो यह आंसर स्थानिक चिंतन होगा। 29 का आंसर होगा सेकेंड, स्थानिक चिंतन। लास्ट क्वेश्चन है मित्रों, एक बच्चे के मूल जन्मजात स्वभाव को निरूपित करने के लिए किस पद का प्रयोग किया जाता है? आपके आंसर्स हैं व्यक्तित्व, प्रकृति मिजाज, रुचि, संलग्न। तो बच्चे के मूल जन्मजात स्वभाव को निरूपित करने के लिए, देखिए बच्चे के जन्मजात स्वभाव की हम बात करें तो व्यक्तित्व तो थोड़ा बड़ों के लिए हो जाता है, रुचि भी, देखिए स्टार्टिंग में हम रुचि की बात भी नहीं कर सकते हैं, संलग्नता की बात कर सकते हैं, पर जो नेचर होता है, प्राकृतिक मिजाज जो बच्चे का होता है, तो हम उससे जन्मजात स्वभाव को निरूपित करने के लिए इसको उपयोग कर सकते हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा दूसरा। चलिए मित्रों, यहाँ हमारा टेस्ट खत्म होता है और जो भी आपको डाउट हो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और कैसा आप इंप्रूवमेंट चाहते हैं, क्या पढ़ना चाहते हैं, उस तरह से हम आपकी हेल्प करेंगे। प्लीज़ अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. जय हिंद दोस्तों।